हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर Dhruvi's Food Hub. आज हम बनाएंगे Red Velvet Cake और उस पर हम करेंगे पर्पल और वाइट क्रीम से डेकोरेशन। उसके लिए हम लेंगे रेड वेलवेट का स्पॉन्ज। मैं यहाँ पे वन के जी का बना रही हूँ केक। इसका ऊपर का लेयर हम कट कर लेंगे, फिर बीच से हम कट करेंगे। अगर आप चाहो तो दो लेयर भी कट कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक लेयर ही कट कर रही हूँ। इस तरीके से हमें गोल घुमाते जाना है केक को और नाइफ़ को। फिर हम लेंगे एक केक बोर्ड और उस पर लगाएंगे हम थोड़ा सा क्रीम और उस पर हम ऊपर की लेयर केक की लगा देंगे। फिर इसे हम शुगर सिरप से सोक करेंगे। फिर यहाँ पर मैंने क्रीम का एक लेयर लगाया है केक के ऊपर। इसे हम अच्छी तरह लेवल करेंगे। साइड से भी लेवल करना है हमें। आप चाहो तो दो लेयर क्रीम के भी लगा सकते हो। फिर यहाँ पे मैंने वाइट चॉकलेट का गिनाश लिया है, Red Colour का, और उस पर मैंने दो छोटे चम्मच गिनाश डाला है और इसे स्प्रेड किया है। फिर थोड़े से White Chocolate Chips भी डाले हैं मैंने। ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो डाल सकते हो। इसे भी हम स्प्रेड कर लेंगे ताकि वो अच्छे से स्टिक हो जाए क्रीम में। फिर साइड में एक क्रीम का लेयर लगाएंगे और ऊपर से दूसरा स्पॉन्ज रख देंगे। इसे हम साइड से कवर करेंगे पहले। साइड से कवर करने के बाद हम इसके ऊपर शुगर सिरप से सोक करेंगे केक को। सोक होने के बाद हम इसे क्रम कोट कर लेंगे और 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख देंगे फाइनल आइसिंग करने से पहले। इस तरीके से हमें केक को कवर करना है क्रीम से। ज़्यादा क्रीम यूज़ नहीं करना है इस पर। जो भी एक्स्ट्रा है वो मैंने निकाल दिया है क्रीम।
दस मिनट फ्रीज़र में सेट होने के बाद हम इस पे फाइनल डेकोरेशन करेंगे। उसके लिए मैंने पर्पल कलर का Whipped Cream लिया है और इसके नीचे मैंने पर्पल कलर का Whipped Cream लगाया है। हाफ पर्पल और हाफ वाइट डेकोरेशन किया है मैंने। इसके लिए सिर्फ नीचे की तरफ पर्पल क्रीम से डेकोरेट करना है। नीचे की तरफ पर्पल क्रीम लगाने के बाद ऊपर की तरफ मैंने वाइट क्रीम लगाया है और टॉप पर भी वाइट क्रीम से डेकोरेट किया है। आप चाहो तो टॉप पर भी पर्पल से कर सकते हो। फिर हम इसको लेवल कर लेंगे अच्छे से। ऊपर से भी अच्छी तरह लेवल करने के बाद पैलेट नाइफ से मैंने यहाँ पे डिज़ाइन की है। आप कोई भी टूल भी यूज़ कर सकते हो डिज़ाइन के लिए। फिर मैंने ऊपर की तरफ भी इसे सेम डिज़ाइन दी है। डिज़ाइन होने के बाद वापस से हम केक को 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में सेट होने रखेंगे। उसके ऊपर बाद में मैंने यहाँ पे Chocolate Balls लगाए हैं, वाइट कलर के Chocolate Balls और सिल्वर कलर के। ऊपर की तरफ दो Chocolate Balls सिल्वर कलर के और एक वाइट चॉकलेट का, और नीचे की तरफ एक सिल्वर और एक White Chocolate Balls. फिर मैंने Oreo बिस्किट के ऊपर सिल्वर डस्ट किया है और इसे भी एक ऊपर के तरफ और एक साइड में रखा है। फिर मैंने सिल्वर वर्क से इसको डेकोरेट किया है।
फिर क्रीम से पर्पल फ्लावर मैंने बनाया है। आप चाहो तो वाइट और पर्पल मिक्स भी बना सकते हो। फिर मैंने सिल्वर कलर के Sprinkle's लिए हैं और इस तरीके से साइड में लगा दिए हैं और ऊपर के तरफ। फिर मैंने छोटे से पर्ल लिए हैं, उसे भी स्प्रिंकल कर लिया है केक के ऊपर की तरफ। और तीन चार बड़े पर्ल को भी मैंने साइड में रखा है एक एक। इस तरीके से तैयार है हमारा Red Velvet Cake. अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। Thank you. धन्यवाद।